प्रिष्ट संख्या 114 भारत माता अक्सर जब मैं एक जलसे से दूसरे जलसे में जाता होता और इस तरह चक्कर काटता रहता होता था, तो इन जलसों में मैं अपने सुनने वालों से अपने इस हिंदुस्तान या भारत की चर्चा करता भारत एक संस्कृत शब्द है और इस जाती के परंपरागत संस्थापक के नाम से निकला हुआ है मैं शहरों में ऐसा बहुत कम करता क्योंकि वहां के सुनने वाले कुछ ज्यादा सयाने थे और उन्हें दूसरे ही किसम की घिजा की जरूरत थी लेकिन किसानों से जिनका नजरिया महदूद था मैं इस बड़े देश की चर्चा करता जिसकी आजादी के लिए हम लोग कोशिश कर रहे थे और बताता कि किस तरह देश का एक हिस्ता दूसरे से जुदा होते हुए भी हिंदुस्तान एक था मैं उन मसलों का जिकर करता जो उत्तर से दखिन तक और पूरव से पश्चिम तक किसानों के लिए यक्सा थे और स्वराज्य का भी जिकर करता जो थोड़े लोगों के लिए नहीं बलकि सभी के फाइदे के लिए हो सकता था मैं उत्तर पश्चिम में खैबर के दर्रे से लेकर धुर दखिन में कन्या कुमारी तक की अपनी यातरा का हाल बताता और यह कहता कि सभी जगह किसान मुझसे एक से सवाल करते क्योंकि उनकी तकलीफें एक सी थी यानी गरीबों, करज़दारों, पूंजी पतियों के शिकंजे, जमीदार, महाजन, कड़े लागान और सूद, पुलीस के जल्म ये सभी बातें गुती हुई थी उस धड़ड़े के साथ जिसे एक विदेशी सरकार ने हम पर लाद रखा था और इनसे छुटकारा भी सभी को हासिल करना था मैंने इस बात की कोशिश की कि लोग सारे हिंदुस्तान के बारे में सोचें और कुछ हद तक इस बड़ी दुनिया के बारे में भी जिसके हम एक जुज हैं मैं अपनी बाचीत में चीन, स्पेन, अभी सीनिया, मध्ध यूरोप, मिस्र और पश्चिमी एशिया में होने वाले कश्मकशों का जिक्र भी ले आता पिश्ट संख्या 115 मैं उन्हें सोवियत यूनियन में होने वाली अचरज भरी तबदीलियों का हाल भी बताता और कहता कि अमरीका ने कैसी तरक्की की है यह काम आसान ना था, लेकिन जैसा मैंने समझ रखा था, वैसा मुश्किल भी ना था इसकी वज़़ यह थी कि हमारे पुराने महाकाब्यों ने और पुरानों की कथा कहानियों ने जिन्हें वे खूब जानते थे, उन्हें इस देश की कल्पना करा दी थी और हमेशा कुछ लोग ऐसे मिल जाते थे, जिन्हों ने हमारे बड़े बड़े तीर्थों की यात्रा कर रखी थी जो हिंदुस्तान के चारों कोनों पर हैं या हमें पुराने सिपाही मिल जाते जिन्हों ने बड़ी जंग में या धाओं के सिलसिले में बिदेशों में नौक्रियां की थी सन तीस के बाद जो आर्थिक मंदी पैदा हुई थी, उसकी वज़े से दूसरे मुलकों के बारे में मेरे हवाले उनकी समझ में आ जाते थे कभी ऐसा भी होता कि जब मैं किसी जलसे में पहुँचता तो मेरा स्वागत भारत माता की जय इस नारे से जोर के साथ किया जाता मैं लोगों से अचानक पूछ बैठता कि इस नारे से उनका क्या मतलब है? या भारत माता कौन है जिसकी वे जय चाहते है? मेरे सवाल से उन्हें कुतुहल और ताज्यूब होता और कुछ जबाब ना बन पढ़ने पर वे एक दूसरे की तरफ या मेरी तरफ देखने लग जाते मैं सवाल करता ही रहता आखिर एक हट्टे कट्टे जाट ने जो अंगिनत पीडियों से किसानी करता आया था जबाब दिया कि भारत माता से उनका मतलब धर्ती से है कौन सी धर्ती खास उनके गाउं की धर्ती या जिले की या सूबे की या सारे हिंदुस्तान की धर्ती से उनक मैं इसकी कोशिश करता और बताता कि हिंदुस्तान वह सब कुछ है जिसे उन्हों ने समझ रखा है लेकिन वह इससे भी बहुत ज्यादा है। और भारत माता की जय से मतलब हुआ इन लोगों की जय का। अभ्यास पाठ के साथ नेहरू जी की क्या अवधार्ना थी? छे, आजादी से पूर्व किसानों को किन समस्याओं का सामना करना पड़ता था। पाठ के आसपास एक, आजादी से पहले भारत निर्मान को लेकर नेहरू के क्या सपने थे? क्या आजादी के बाद वे साकार हुए? चर्चा कीजिए! दो, भारत की विकास को लेकर आप क्या सपने देखते हैं? तीन, आपकी दृष्टी में भारत माता और हिंदुस्तान की क्या संकल्पना है? बताईए! चार, वर्तमान समय में किसानों की इस्थिती किस सीमा तक बदली है? चर्चा कर लिखिए! पाँच, आजादी से पूर्व अनेक नारे प्रचरित थे, किनी दस नारों का संकलन करें और संदर्व भी लिखें! भाशा की बात एक, नीचे दिये गए वाक्यों का पाठ की संदर्व में अर्थ लिखिए! दखिन पच्छिम यकसा एक जुज धड़े नीचे दिये गए संग्या शब्दों के विशेशन रूप लिखिए! आजादी चमक हिंदुस्तान विदेश सरकार यात्रा पुराण भारत पिष्ट संख्या एक सो सत्र शब्द छवी सयाने समझदार घिजा खुराग, भोजन या खाद्य नजरिया दिष्टिकों महदूद सीमित मसला मुद्दा यकसा एक समान धड़्धे बोज तब्दीलियों परिवर्तनों जुज खंड या भाग कश्मकश उखापो या पसोपेश हवाले संदर्भ स्वस्थ मजबूत कदकाठी वाला अजीज प्रिय दर असल वास्तव में जल्सा समारो धावा आक्रमन